ये हर दिन दो लाख से ज्यादा डब्बों की डिलीवरी करते हैं। कोऑर्डिनेट करने के लिए कोई नए जमाने की टेक्नोलॉजी या सेलफोन भी यूज नहीं करते। इनकी accuracy डब्बा डिलीवर करने की है 99.9996%। इन्हें 100 साल से ऊपर हो गए सर्विस प्रोवाइड कराते हुए, बट कोई अभी तक इन्हें कॉपी नहीं कर पाया। यह है Mumbai के dabbawala जो हर दिन कस्टमर्स के घर से उनके लिए खाना office लेकर आते हैं और फिर वापस से खाली डब्बा उनके घर देकर आते हैं अगले दिन के लिए। कई लोगों को लगता है कि ये केटरिंग सर्विस देते हैं, बट ऐसा नहीं है, ये सिर्फ लॉजिस्टिक्स सर्विस में ही है। Mumbai में अराउंड पांच हजार dabbawala हैं जो ये काम करते हैं और इनकी ये सर्विस एक लेजेंडरी सर्विस है। इस पर लोग उतना ही भरोसा करते हैं जितना कि Mumbai की लोकल ट्रेन्स पर। ये dabbawala ज्यादा पढ़े लिखे नहीं होते और चाहे फिर हो Mumbai का ट्रैफिक या Mumbai की बारिश, बट ये कभी भी कस्टमर के पास डब्बा लेट नहीं पहुंचाते। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे ये dabbawala इतनी अच्छी सर्विस दे पाते हैं और इसमें ऐसे कौन से मैनेजमेंट सीक्रेट्स हैं जो हमें प्रोफेशनली हेल्प करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Mumbai की लोकल ट्रेन्स में अराउंड 40 लाख लोग डेली ट्रेवल करते हैं और ये इतनी भरी हुई रहती हैं कि सांस लेने के अलावा ज्यादा ऑप्शन नहीं होता कुछ कैरी करने का। ऐसे में जितने लोग भी office जाते हैं वो अपने साथ डब्बा कैरी नहीं कर पाते। यहीं पर dabbawala की सर्विस इंपॉर्टेंट हो जाती है। इनका ऑपरेशन अगर देखें तो बड़ा सिंपल है। मान लीजिए कस्टमर का घर है अंधेरी में और डब्बा जाना है सीएसएमटी यानी छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल, जहां कस्टमर का office है। तो dabbawala कस्टमर के घर से डब्बा उठाएगा, फिर जो सबसे पास लोकल स्टेशन है वहां पर जाकर डब्बा सॉर्ट करेगा, फिर ट्रेन से कस्टमर के office के पास जो भी लोकल स्टेशन है वहां तक जाएगा, वहां पर डब्बा वापस सॉर्ट होगा और फिर कस्टमर के पास डब्बा डिलीवर करके आएगा। dabbawala इस पूरे ऑपरेशन में लोकल ट्रेन्स, साइकिल और हैंड कार्ट से ही ट्रेवल करते हैं। इसके दो फायदे हैं। पहला है कि इन्हें कोई पेट्रोल, बाइक या बाइक की मेंटेनेंस का खर्चा नहीं करना पड़ता। दूसरा है ऐसा करने से ये अपनी सर्विस कॉस्ट कम रख पाते हैं, जिससे कस्टमर को फायदा होता है। इनकी डब्बा सर्विस की कॉस्ट अराउंड 500 से 600 रुपए महीने की होती है, जो बहुत अफोर्डेबल है। अब इनका ऑपरेशन सुनने में बड़ा इजी लगता है, बट सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें टाइमिंग और accuracy मेंटेन करना। जैसे ऑफिसेज में टीम होती है, ऐसे ही dabbawala की भी 20 से 25 लोगों की टीम होती है और इन्हें अपने एरिया के बारे में सारे नॉलेज होती है। ये लोग बहुत ही टाइट स्केड्यूल में काम करते हैं और इनके पास हर स्टेशन पे 20 से 30 सेकंड होते हैं डब्बा लोड करने के लिए या उतारने के लिए। अगर डब्बा स्टेशन लाने में लेट हो गया तो ऑल्टरनेटिव अरेंजमेंट्स करे जाते हैं जिससे कस्टमर के पास डब्बा लेट ना पहुंचे। जैसे हर office में ग्रुप मैनेजर या टीम लीड होता है जो टीम को मैनेज करता है, ऐसे ही dabbawala के केस में जिसको भी 10 साल से ज्यादा एक्सपीरियंस होता है उसे मुकद्दम बोलते हैं और एक मुकद्दम हर ग्रुप में होता है जो उस ग्रुप की सारी एक्टिविटीज के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। इसका मतलब ये नहीं है कि वो काम नहीं करेगा और सिर्फ लोगों को मैनेज करेगा, वो भी सारे काम करता है ग्रुप मेंबर्स की तरह। अगर ग्रुप में कोई इश्यू हो जाए या कोई ऑपरेशन में दिक्कत हो तो सारे ग्रुप के मुकद्दम मिलकर ये सॉल्व करते हैं। अब आते हैं बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट पर, वो है डब्बा सॉर्ट कैसे होता है, क्योंकि इसमें accuracy बहुत चाहिए। इसके लिए ये कोडिंग सिस्टम यूज करते हैं जो बहुत इंटरेस्टिंग है।
डब्बा का जो ढक्कन है उसको तीन एरिया में डिवाइड करा जाता है जिस पर कोडिंग होती है। फर्स्ट एरिया जो डब्बा के सेंटर में होगा उसमें एक बड़ा नंबर होता है, वो है कि डब्बा किस लोकेलिटी में डिलीवर होगा। सेकेंड एरिया में ग्रुप ऑफ नंबर्स होते हैं, इनमें होगा कि कौन डिलीवर करेगा, किस बिल्डिंग में डिलीवर होगा और किस फ्लोर पे होगा। थर्ड एरिया में कलर, शेप या नंबर होते हैं जो बताते हैं कि डब्बा का ओरिजिन स्टेशन कहाँ है, मतलब जिस भी स्टेशन के पास कस्टमर का घर है। कई डब्बों पर यह जोन दो पार्ट्स में होता है, जहां कस्टमर किस एरिया में है वो भी मेंशन होता है। अब आप ये सोचिए कि इस कोडिंग सिस्टम से 99.997% accuracy आ जाती है। इनका हायरिंग सिस्टम भी बड़ा स्ट्रांग है। Dabbawala अपने आप ही हायरिंग, कस्टमर एक्विजिशन, जहां अगर कस्टमर को डब्बा लगवाना हो इस पर डिसीजन ले लेते हैं। ये अपने आप कस्टमर के साथ नेगोशिएट करके प्राइस भी क्लोज कर देते हैं अपनी सर्विस का। इन्हें कोई अप्रूवल की जरूरत नहीं होती। एक बेसिक प्राइस फिक्स होता है डिस्टेंस के हिसाब से, बट उसके ऊपर हर डब्बा वालों को पूरी छूट होती है अपने आप डिसाइड करने की। अगर किसी को डब्बा ग्रुप ज्वाइन करना है तो ये सब मिलकर डिसाइड करते हैं कि जगह है या नहीं। अगर होती है तो छह महीने तक डब्बा वाले की ट्रेनिंग होती है हर काम में, चाहे वो कस्टमर के पास डब्बा ले जाना हो, ट्रेन से लाना हो या और कोई काम हो। हर टीम में 102 Dabbawala स्टैंड बाय पर होते हैं। अगर मान लीजिए कहीं पर भी एक्स्ट्रा जरूरत पड़ जाए, क्योंकि इनका स्केड्यूल बड़ा टाइट है। Dabbawalas इतनी मेहनत से ये काम करते हैं क्योंकि इन सबका एक ही मिशन है और वो है serving food is like serving God. इसी के लिए ये सब आपस में बहुत कनेक्टेड होते हैं और एक इमोशनल बॉन्ड शेयर करते हैं। ये आपने office में भी देखा होगा कि एक वेल कनेक्टेड टीम अच्छा परफॉर्म करती है। इनके काम करने के तरीके में काफी इंपॉर्टेंट थिंग्स छुपी हैं और अब मैं आपको बताने वाला हूं पांच इंपॉर्टेंट थिंग्स जो आपने भी ऑब्जर्व करी होंगी और आप अपने office में अप्लाई भी कर सकते हैं। पहला है इन लोगों का स्ट्रक्चर। काफी फ्लैट स्ट्रक्चर है Dabbawalas का, कोई हायरार्की नहीं है जैसे आजकल office में होती है। इससे कॉस्ट मैनेज करना काफी इजी एंड एफिशिएंट हो जाता है और मुकद्दम को ग्राउंड रियलिटीज का पता रहता है। सेकंड है focus, where you are the best. इतने साल हो गए पर इन्होंने कभी भी अपना फोकस जो है डब्बा डिलीवर करने का, उस पर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। हो सकता था ये अपनी किचन खोल लेते और केटरिंग सर्विस प्रोवाइड करते या फिर साइकिल की जगह बाइक यूज करते, पर कोई भी चीज अगर कॉस्ट को बढ़ाएगी या फिर डब्बा डिलीवरी सर्विस में प्रॉब्लम करेगी तो वो उसे यूज नहीं करते। जैसे अगर इन्होंने खाना बनाना स्टार्ट किया तो हो सकता है लोगों को खाना पसंद ना आए, और वैसे भी केटरिंग एक डिफरेंट बिजनेस है। बाइक यूज करने से पेट्रोल का खर्चा, मेंटेनेंस, आरटीओ के चक्कर, ये सब कॉस्ट बढ़ाते हैं, तो इन्होंने इस पर भी फोकस नहीं किया। थर्ड है use of visuals and standardisation. अब सब डब्बे एक साइज के होते हैं, ऐसा नहीं होता कि कस्टमर कहे मुझे छोटा डब्बा चाहिए या बड़ा डब्बा चाहिए, क्योंकि अगर ये सबके हिसाब से डब्बा देंगे तो लॉजिस्टिक्स में परेशानी होगी।
विजुअल्स का रोल यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि डब्बे पर विजुअल कोडिंग होती है एंड सब जानते हैं हमारा दिमाग विजुअल्स को सबसे जल्दी और एफिशिएंटली प्रोसेस करता है, तो इससे सॉर्टिंग में गड़बड़ी के चांसेस सबसे मिनिमम होते हैं और ये इसीलिए इतने एफिशिएंट हैं। हम लोग जब कॉर्पोरेट में प्रेजेंटेशन देते हैं तब भी कहा जाता है minimum text and maximum visual information. Fourth point है एफिशिएंट प्रोसेस। इनके प्रोसेस इतने सेट हैं कि बहुत पढ़े लिखे आदमी की जरूरत नहीं पड़ती टीम में काम करने के लिए। अगर वो प्रोसेस फॉलो करे तो सेम एफिशिएंसी पे काम कर सकता है। पर ऐसा नहीं है कि ये फ्लेक्सिबल नहीं है। हर Dabbawala को काफी फ्लेक्सिबिलिटी होती है कस्टमर से नेगोशिएशन में और रिलेशन बनाने के लिए। फिफ्थ एंड लास्ट पॉइंट है यूनिफाइड मिशन। क्योंकि Dabbawala काफी कनेक्टेड होते हैं और एक ही मिशन शेयर करते हैं, तो कभी भी सिस्टम में गैप नहीं आने देते। ये इतने कमिटेड हैं कि जब तक सारे डब्बा डिलीवर नहीं होते ये अपना दोपहर का खाना भी नहीं खाते। तो ये थी हमारी आज की बिजनेस स्टोरी और लर्निंग, जिससे हम भी काफी सीख सकते हैं। अगर आपको वीडियो एंड एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।